मध्य प्रदेश में 28 स्विधान सभा सीटों पर होने वाले उप्चनौ के लिए अब प्रचार थम गया है और अब चुनौ में अपना भाग अजमा रहे सभी प्रत्याशी घरगर जाकर मददाताओं से जन संपर करेंगे और अपने पक्ष में वोट देने की अपील करेंगे दिन नवंबर को 28 स्विधान सभा सीटों पर मददान होगा और 10 नवंबर को वोटों की गिंती के बाद परिणाम घोशित किये जाएंगे जुनावी प्रचार के अंतिम दिन मुख्य मंद्री शिवराज सिंग चोहान जोते रादेते सिंधिया पुर्व मुख्य मंद्री कमलनाथ समित कई कतावर नेताओं ने धुआधार प्रचार किया रविवार को जहां मुख्य मंद्री शिवराज सिंग चोहान ने चार सीटों पर जनसभाओं को संबोधित किया है तो वहीं दूसरी तरफ पुर्व सीम कमलनाथ ने कॉलियर चंबल की 16 सीटों पर तुफानी प्रचार कर अपनी पूरी ताकत जोग दी है कमलनाथ ने मुरेना में जनसभाओं को संबोधित किया तो सियम शिवराज सिंग चोहान ने हट पे पलिया और उसके आसपास के इलाकों में जनसभाओं की मध्य प्रदेश में कुल 230 विधान सबा सीट है जिसमें से वर्तमान में 28 सीट खाली है विधायकों के निधन के पाद 3 सीट खाली हुई है जबकि 20 सीटों पर कॉंग्रेस विधायकों ने सिंध्या की समर्थन में इस्तिफ़े दिये थे और कॉंग्रेस के तिन और विधायक ने विधान समा की सदस्यता से स्तिफ़ा दिया था भाश्पा को 28 सीटों में से 8 सीटों पर ही जीच चाहिए जिससे वो अपनी सक्ता मध्य प्रदेश में बरकरार रख सके लेकिन कॉंग्रेस के सामने यही चुनौती है कि क्या वहाँ भाश्पा को सक्ता से बेदखल करने में काम्याब हो पाएगी हालंगी अब जनता तैक करेगी कि प्रदेशी का मान किसके हाथ तुमें दी जाएगा ब्यूरो रिपोर्ट ट्राइपुर्ट